आइए सुनते हैं महाशिवरात्रि व्रत की कथा। पौराणिक कथा के अनुसार पुरातन काल में एक शिकारी था जिसका नाम चित्रभानु था। वह शिकारी एक साहूकार का कर्जदार था और समय पर साहूकार का कर्ज ना चुका पाने के कारण साहूकार ने उसे शिव मठ में बंदी बना लिया। संयोग से जिस दिन शिकारी को बंदी बनाया गया उस दिन महाशिवरात्रि थी। साहूकार ने इस दिन अपने घर में पूजा पाठ का आयोजन किया। पूजा के बाद कथा का पाठ भी किया गया। शिकारी ने भी पूजा और कथा में बताई गई बातों को बड़े ध्यान से सुना। शिकारी ने साहूकार से ऋण चुकाने का वादा किया और पूजा कार्यक्रम समाप्त होने के बाद साहूकार ने शिकारी को अपने पास बुलाया और उससे अगले दिन ऋण चुकाने की बात कही। इस पर शिकारी ने उसे वचन दिया कि वो समय पर उसका ऋण चुका देगा। साहूकार ने शिकारी को मुक्त कर दिया। अब शिकारी जंगल में शिकार करने के लिए आ गया, क्योंकि यह उसकी दैनिक दिनचर्या थी। शिकार की खोज में शिकारी को रात हो गई। जंगल में ही उसे वो रात बितानी पड़ी। शिकारी एक तालाब के किनारे बेल वृक्ष पर चढ़कर रात बीतने का इंतजार करने लगा। जिस बेल वृक्ष पर वह शिकारी चढ़ा हुआ था उसके ठीक नीचे शिवलिंग था, जो कि बेल पत्रों से ढक चुका था और इस बात का शिकारी को कुछ भी पता नहीं था। आराम करने के लिए उसने बेलपत्र की कुछ शाखाएं तोड़ी तो इस तोड़ने की प्रक्रिया में कुछ बेलपत्र की पत्तियां भी शिवलिंग पर गिर पड़ी। शिकारी भूखा प्यासा उसी स्थान पर बैठा रहा। इस प्रकार से शिकारी का महाशिवरात्रि का व्रत भी हो गया। तभी गर्भिणी हिरनी तालाब पर पानी पीने के लिए आई। शिकारी ने उस हिरनी को मारने के लिए जैसे ही अपने धनुष पर तीर चढ़ाया, तभी वह गर्भवती हिरनी बोल उठी कि हे शिकारी, मुझे मत मारो, मैं जल्दी ही बच्चे को जन्म देने वाली हूँ। अगर तुम इस समय इस हालत में मुझे मारोगे तो एक साथ दो दो जीव हत्या का पाप तुम्हारे ऊपर लगेगा, जो कि बिल्कुल उचित नहीं होगा। और मैं अपने बच्चे को जन्म देकर शीघ्र ही तुम्हारे पास आ जाऊंगी, तब तुम मुझे मार लेना। इस समय मुझे जाने दो। शिकारी ने गर्भिणी हिरनी की बात सुन ली और उसे जाने दिया। गर्भवती हिरनी वहां से चली गई। धनुष रखने में इस प्रकार कुछ और बेलपत्र टूटकर फिर से शिवलिंग पर गिर गए। इस प्रकार शिकारी से अनजाने में ही रात के प्रथम पहर की पूजा भी संपन्न हो गई थी। कुछ ही देर बाद एक और हिरनी उधर से निकली। पास आने पर शिकारी ने तुरंत ही अपने धनुष पर तीर चढ़ाकर निशाना लगाया, लेकिन तभी वह हिरनी शिकारी से निवेदन करने लगी कि ये शिकारी, अभी थोड़ी ही देर पहले मैं ऋतु से निवृत्त हुई हूँ, कामातुर विरहिणी हूँ और अपने प्रिय की खोज में भटक रही हूँ। मैं अपने पति से मिलकर जल्दी ही तुम्हारे पास आ जाऊंगी, तब तुम मुझे मार लेना। इस समय मुझे जाने दो। शिकारी ने उस हिरनी को भी जाने दिया। अब शिकारी विचार करने लगा कि किस प्रकार वह शिकार कर पाएगा।
इस दौरान रात का आखिरी पहर भी बीत गया और इस बार भी उसके धनुष रखने से कुछ और बेलपत्र शिवलिंग पर जा गिरे और इस तरह उसके द्वारा दूसरे पहर की पूजा भी संपन्न हो गई। कुछ ही देर बीती थी कि एक और हिरनी अपने नन्हे नन्हे बच्चों के साथ वहीं तालाब पर पानी पीने के लिए आई। उसे देखकर शिकारी बड़ा खुश हुआ। उसने सोचा, आज तो मैं इस अवसर को अब जाने ही नहीं दूंगा और किसी भी हाल में अब इन हिरणियों का मैं शिकार करूंगा। ये सोचकर जैसे ही उसने धनुष और बाण उठाया, तभी वह हिरनी बोल उठी, हे शिकारी, अभी इस समय मुझे मत मारो, नहीं तो मेरे बच्चे अनाथ हो जाएंगे। मैं अपने बच्चों को इनके पिता के पास छोड़कर आ जाऊं, तब तुम मुझे मार लेना। मैं वचन देती हूँ कि मैं जल्द ही इन बच्चों को इनके पिता के पास छोड़कर तुम्हारे सामने उपस्थित हो जाऊंगी। लेकिन शिकारी को उस हिरनी की बात पर विश्वास नहीं हुआ। एक तो दिन भर का भूखा प्यासा, ऊपर से दो बार वह अपना शिकार छोड़ चुका था, जिस कारण क्रोधित होकर उस शिकारी ने कहा कि मैं अब इस शिकार को किसी भी हालत में नहीं छोड़ूंगा। मेरे घर पर मेरे बच्चे मेरा इंतजार कर रहे होंगे और भूख प्यास से व्याकुल होंगे। इस समय अब मैं तुम्हारी कोई बात नहीं सुनूंगा, अब तुम मरने के लिए तैयार हो जाओ। लेकिन शिकारी की बात सुनकर वह हिरनी हाथ जोड़कर शिकारी से निवेदन करने लगी कि हे शिकारी, जिस तरह तुम्हें तुम्हारे बच्चों की चिंता हो रही है, उसी तरह मुझे भी मेरे बच्चों की चिंता है। कृपया करके इस समय मुझे जाने दो, मैं अपने बच्चों को छोड़कर कुछ ही क्षण में तुम्हारे सामने उपस्थित हो जाऊंगी। रात भर किए गए जागरण से और अनजाने में की गई शिवरात्रि की पूजा से शिकारी का हृदय परिवर्तन हो गया था। उसे उस हिरनी पर दया आ गई और उसने उसे भी जाने दिया। अब शिकारी को अपने पूर्व के सभी कर्मों पर बड़ा पश्चाताप हो रहा था। उसे खुद से घृणा हो रही थी। उसे अपने परिवार की भी चिंता हो रही थी कि वो कैसे अपने परिवार का पेट भरेगा। इस तरह बार बार धनुष पर तीर चढ़ाने से कुछ और बेलपत्र टूटकर शिवलिंग पर जा गिरे, जिससे अनायास ही तीसरे पहर की पूजा भी संपन्न हो गई। अभी वह शिकारी सोच में बैठा ही था कि तभी एक और हिरन वहां पर पानी पीने के लिए आया। उसे देखते ही शिकारी ने फिर से अपने धनुष पर तीर चढ़ाया, लेकिन वह हिरन हाथ जोड़कर करुणा भरे स्वर में शिकारी से कहने लगा, हे शिकारी, मुझे मत मारो। अगर तुमने इससे पहले आने वाली तीन हृदयों को भी जाने दिया है तो कृपा करके मुझे भी जीवन दान दे दो। मैं जल्दी ही अपनी पत्नी और अपने बच्चों से मिलकर तुम्हारे सामने उपस्थित हो जाऊंगा, तब तुम मुझे मार लेना। और अगर तुमने मेरे परिवार को मार डाला है तो तुम मुझे भी मारने में एक क्षण की देरी मत करो। हिरन की बात सुनकर शिकारी की आंखों में रात का वो सारा घटना चक्र घूम गया कि किस तरह से हिरनियां एक एक कर उसके पास आई थी और बार बार अपने आप को जीवन दान देने के लिए उससे निवेदन कर रही थी। इस तरह शिकारी ने उस हिरन को भी जाने दिया। पौ फट चुकी थी, यानी कि सुबह होने ही वाली थी कि चौथे पहर का पूजन भी समाप्त हो गया। कुछ ही क्षण में वह हिरन अपने पूरे परिवार के साथ शिकारी के सामने उपस्थित था और वह हिरन परिवार शिकारी से कहने लगा, हे शिकारी, अब तुम हमें मार सकते हो। लेकिन तब तक उस हिंसक शिकारी का मन परिवर्तित हो चुका था।
वह शिकारी तो उन जंगली जीवों की वचनबद्धता और सत्यता पर हैरान था। उसे खुद से बहुत ग्लानि हुई। उसने अपने धनुष बाण एक तरफ रख दिए और प्रतिज्ञा की कि आज के बाद वह कभी जीव हत्या नहीं करेगा और उसने समस्त हिरन परिवार को भी जीवन दान दे दिया।